15 से स्वामे विवेका नंद जी किताबे पढ़ती थे तो मुझे ऐसा लगा कि आपका जो परपस ओफ लाइफ है आपके जिन्दगी में जो आपका मकसद है वो बहुत जरूरी होना चाहिए और मेरा मकसद कहीं न कहीं सिवा था मेरा मकसद कहीं न कहीं देश था और इसके लिए मुझे एक माध्यम मिला और एक बहुत बड़ा इंस्पिरेशन मिला जिसका नाम श्री नरेंद मोदी था एक गुरू मिला जिसका नाम देविंद्र पड़नविस था इन दोनों को देखकर मुझे ये एहसास हुआ कि यदि एक वेक्ति चाहे तो दुनिया बदल सकता है तो यदि हम जैसे युवा सब मिलकर अगर चाहेंगे तो हम राजनीती क्या हम सब कुछ बदल सकते हैं तो यही सोच कर यही जस्पा रखकर मैं राजनीती में आ गई गुरूर विष्टु गुरूर देवो महेश्वरा गुरूर साक्षात्परंब्रम्हा तस्मै श्रीगो